बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel Mama food secrets. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ आलू और मटर की रेसिपी। वैसे तो सभी घर में ये बनता है, लेकिन आज हम इसे स्पेशल तरीके से बनाएंगे, इसे काफ़ी इज़्ज़त देंगे। अगर हम कोई भी चीज़ मिट्टी की हांडी में बनाते हैं तो उसका टेस्ट काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो जाता है, उसका टेस्ट बड़ा प्यारा और अच्छा लगता है। तो फाइनली ये सर्व भी हो चुका है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ कि कौन से इंग्रेडिएंट्स हमने इसके अंदर ऐड करने हैं। ये आप देख सकते हैं, प्याज है, टमाटर है, लहसुन अदरक का पेस्ट था मेरे पास, और यहाँ पर मैंने पहले से ही हांडी चढ़ा के रख दी थी ताकि ये गर्म हो जाए। ये गर्म होने में थोड़ा टाइम लेती है लेकिन हो जाती है। तो अब इसके अंदर मैंने प्याज ऐड कर दिए हैं और मैं इंतज़ार करूँगी कि प्याज जल्दी से गोल्डन ब्राउन हो जाए और फिर हम इसके बाद बाकी का काम करेंगे। तकरीबन तीन मिनट तक मेरे प्याज अच्छे तरीके से गोल्डन हो चुके हैं। यहाँ मैंने इसे कवर कर दिया था और आप देख सकते हैं कि ये गोल्डन हो चुके हैं। बस इतना ही हमने इन्हें गोल्डन करना है, इन्हें ज़्यादा जलाना नहीं है। अब इसके अंदर लहसुन और अदरक का पेस्ट जाएगा, हरी मिर्चें भी हैं इसके अंदर। पेस्ट को ऐड कर देना है ताकि इसके अंदर का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए और ये भी हल्का सा भून जाए। चम्मच से हिला लेना है हमने अच्छे तरीके से और फिर इसे मैं थोड़ी देर के लिए कवर कर दूंगी ताकि अगेन ये अच्छे तरीके से गल जाए। तो साइडों से थोड़ा लग चुका है, इसे साफ़ कर लीजिए। और फिर अब इसके अंदर हल्दी ऐड कर रही हूँ मैं, हल्दी गई इसके अंदर। अब लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, इसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कीजिएगा ऐड। अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। और ये मेरे पास टमाटर है, टमाटर इसके अंदर ऐड कर दूंगी मैं और फिर इसे अच्छे तरीके से कुक होने के लिए रख दूंगी ताकि अच्छे तरीके से कुक भी हो जाए। और मसाला बिल्कुल गला हुआ होना चाहिए, साबुत मसाला बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। कवर कर देना। अगर आपको महसूस हो कि इसके अंदर पानी डाला जाए तो आप इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिएगा, अदरवाइज़ मुझे ऐसी कोई ज़रूरत महसूस नहीं हुई। तो यहाँ पर मेरे पास मटर है जो मैंने पहले से ही धो के रख दिए थे और जो मसाला है बिल्कुल अच्छे तरीके से गल चुका था तो मैंने मटर ऐड कर दिए इसके अंदर। मटर पहले थोड़े से ऐड करने हैं क्योंकि ये गल गलते हुए थोड़ा सा टाइम लेते हैं। चम्मच से अच्छे तरीके से हिला लेना है। फिर इसके बाद मेरे पास आलू थे, एक बड़े साइज़ का आलू था, इसे मैंने काट लिया है और धो लिया है और मैं इसके अंदर ऐड करूँगी। और इन दोनों चीज़ों की अच्छे तरीके से भुनाई कर लेनी है हमने, भून लेना है इसे और फिर हम इसे कवर करके रख देंगे ताकि अच्छे तरीके से ये गल जाए।
डियर फ्रेंड्स, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिले। तो यहाँ पर फाइनली फाइनली ये अच्छे तरीके से गल चुके हैं। मुझे आप देख सकते हैं इसकी लुक से ही पता चल रहा है। अब इसके अंदर मैंने पानी ऐड कर दिया है। आप जितना इसे पतला रखना चाहें उतना पानी ऐड कर दीजिए, लेकिन ज़्यादा पतले ये अच्छे नहीं लगते हैं। तो अब मैंने इसे कवर करके रख देना है ताकि इसके अंदर बॉयल आ जाए। बॉयल यहाँ पर आ चुका है बिल्कुल। और फिर यहाँ पर मैं यहाँ पर मेरे पास थोड़ा सा गरम मसाला है, वो मैं इसके अंदर ऐड करूँगी क्योंकि गरम मसाले से किसी भी सालन का टेस्ट काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो जाता है। अब इसके अंदर हरा धनिया ऐड कर दिया है मैंने, खूबसूरती के लिए भी, खुशबू के लिए और टेस्ट के लिए। अब ये बिल्कुल पक के रेडी हो चुका है। अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेना है हमने। अगर आपको इस टाइम पर फील हो कि थोड़ा पतला है तो आप इसके अंदर थोड़े से आलू मैश करके डाल सकते हैं। और ये बिल्कुल पक के आपके सामने आ चुका है, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। अब मैं इसे सर्व करूँगी एक मट्टी के प्याले में, पक्का मट्टी की हांडी में है और सर्व भी हम इसे मट्टी के प्याले में ही करेंगे। सो गाइस, आज की वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आई हो तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक खुदा हाफिज़।